प्रतिग्या कॉंपेटिशन सिंटर के हमारी सॉनलाइन यूट्यूब चनल पे और जहारखन के इस्टडी में आज एक बार फिर से हम लोग पढ़ेंगे जहारखन के फाइप टॉप करेंट अफ्रेस के क्यूशन को जो की एकजाम के विश्टे काफी इंपोर्टेंट है ठीक ह यहाँ पे चलते हैं फर्स्ट क्यूशन पे पहला क्यूशन है यहाँ पे कि जहारखन के कौन से जिले में राश्टिये जाच एजनसी एन आई ए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजनसी के विशेज कोर्ट का विशेज नयायाले का गठन किया जाएगा तो ये विशेश कोट का जो गठन किया जाएगा ये अपका राच्छी में किया जाएगा किसका? N.I.A. यही है National Investigations Agency इसका मेन परपस है जैसे की आतंकवादी लोग और उगरवादी लोग इन लोगों का जो भी मामला वेगर होगा उन लोगों को सुनवाई के लिए यहाँ पर विशेश कोट का गठन किया जाएगा इस गठन का मंजूरी जो है वो हेमन सोरेल हमारे जो मुख्य मंत्री हैं वे इसकी मंजूरी अब जाकर के दिये हैं देखिए जो यह एन आई ए है यानि की नेशनल इन्वेस्टिगेशन से जन्सी इसका जोर जो है वो 2016 से ही दिया जा रहा है कि मतलब आतंकवादियों का उगरवादियों का जो मामला हो उस पे बिसेस नजर दिया जाए इसके लिए आदालत में भी और कोट कछरी में भी जो भी हो तो इस पे बिसेस रुख से इनके मामले की सुनवाई की जाए लेकिन यहाँ पे तब तक तो कोई ध्यान नहीं रहा कोई नजर नहीं रहा इसके बाद अब जाकर के हमारे जो हेमन सोरेंजी हैं वो इसकी मंजूरी दिये हैं और यह बिसेस कोट का गठन राची जिला में होगा अब यह लोग नेक्स टूशन पे चलेंगे जार्खन राज्य खाद्य सुरक्षा योजना लागू होने के बाद लागू को को एक रुपय प्रती कीलो के दर से कितने कीलो अनाज दिये जाने का प्रोधान रखा गया है यह जो जार्खन में फिलाल में ही लोग डाउन से पहले यह योजना लागू हुआ है तो जार्खन राएक खाद्य सुरक्षा योजना जो है यह होने के बाद क्या करा कि लागू को यानि कि जो इस योजना के तहट राशन ले रहे हैं अनाज अगर ले रहे हैं वो उसको एक रुपय प्रती कीलो के दर से कितने कीलो अनाज दिये जाने की प्रोधान को रखा गया है तो यह पांच कीलो है पांच कीलो अनाज जो है वो पर मन्थ दिया जाएगा और पर मन्थ दिया जाएगा तो जैसे एक केजी एक केजी अनाज का जो दाम होगा वो एक रुपया होगा ठीक है यहां पर एक केजी अनाज के अदाम एक रुपया होगा और पांच किलो जो दिया जाएगा अनाज तो फैमिली मेंबर में टोटल फैमिली को बस कार्ड होना चाहिए जिस कार्ड से आप अनाज को ले सकते हैं इस योजना के तहर तो यहां पर उस कार्ड के अनुसार प्रतियक में फ्रामिली के प्रतियक मेंबर को 55 केजी जिए जाएगा यान यह नहीं कि मतलब सिर्फ एक फ्रामिली पे दिया जाएगा तो वो एक एक रुपे के हिसाब से पर केजी के रुप में दिया जाएगा ठीक है प्रधान मंतरी मतस्य संपदा योजना के तहत महिलाओं और पुरुषों को कूल खर्च पर कितने रुपए का अनुदान मिलेगा देखिए ये योजना जो है प्रधान, मंत्री, मतश्य, संपदा योजना ये योजना सेंटरल लेबल पे है ये योजना है ये सेंटरल लेबल पे है और शुरुवात जो है वो नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है लेकिन अब इसकी शुरुवात जो है वो जार्खंड में भी हो गई है जार्खंड में राची में ही मतश्य कार्याले में इसका आवेदन हो रहा है आवेदन किया जा रहा है और इस योजना के तहट सरकारी समीती सरकारी समीती भी भाग लेंगे और पूरुष भी और महिला भी यहाँ पर पूछ रहा कि कूल खर्च पर कितने रुपए का अनुदान मिलेगा जैसे कि माली जी यह मतश्य समपदा योजना है तो लोग तलाब मतश्य पालन को हर वेवस्था को टोटल रुप से क्लियर करना है तो इस योजना के तहट उन को बीतिये सायता डी जाएगी जैसे माली Dire đây अब का इस योज्ञा के तषट मुआ अता है ठीक है यह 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 एक सब्सक्राव में 60 परेशन्ट जो है वो मैला को और 40% कुरुष को ये बितिये सहायता प्रदान करेगी मतश्य पालन के लिए ठीक है ते पार हम लोग चलेंगे नेक्स क्यूशन पर के कौन से जिले में जार्खन का पहला मचली ओनलाइन विक्री का सेंटर खुले देखिये यह जिला है आपका राची ही राचे है कैपिटल ओफ जार्खन तो यह राची का आपका अंगड़ा प्रक्षंड है ठीक है अंगड़ा प्रक्षंड का डैम है यही पे मचली का ओनलाइन विक्री सेंटर यानि की मचली बेचने का ओनलाइन विक्री सेंटर खुला गया है देखिए यह जो ओनलाइन विक्री सेंटर है मचली का यहाँ पे आप मोबाइल पे एक क्लिक के द्वारा यहाँ पे मचली का क्या भाव है क्या रेट है और मचली की सारी दशा को आप मोबाइल पे ही देख सकते हैं यह जो बिक्री कर रहा है यह एक WhatsApp नमबर भी रखा हुए है जिसके जरीए यह डारेक्ट आपको अनलाइन सारे चीज़ को दिखाएगा पर नेक्स टूशन है कि जार्खन के कितने जिले में E, F, I, R ठाना खोला जाएगा तो जार्खन में टोटल जो डिस्ट्रिक है वो आपका 24 24 डिस्ट्रिक में आपका 22 डिस्ट्रिक जो है इतने E, F, I, R ठाना खोला जाएगा यानि कि दो जिला में नहीं रामगर्ण और खुट्टी यह दो जिला को छोड़कर रामगर्ण और खुट्टी दो जिला को छोड़कर बाकी टोटल 22 जो जिला है इसमें E, F, I, R जो है वो आपका ठाना यह ठाना खोला जाएगा इस ठाना के मतलब में परपश है जैसे कोई भी मसावरा हुआ या फिर समस्या हुआ उत पर एफाइया दर्ज करना है यहां पर तो इसको इलेक्ट्रोनिक माजहम से मुबाइल आप के द्वारा या फिर कोई पोर्टल के द्वारा ओनलाइन यह फाइयारक किया जाएगा तो आप लोग ज़रूर बताएंगे कि मेरा क्लास कैसा लगा और हमारे सारे क्लास को लाइक सब्सक्राइब और सेर करना बिल्कुल न भुले तब तक के लिए धन्यमाद